इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम्म काम करने में लगने वाले समय की मात्रा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बिन होती है, लेकिन आमतोर पर इसमें 30 मिनट और एक घंटे के बीच का समय लगता है. यदि आप यौन रूप से उत्तेजित हैं तो यह दवा आपको इरेक्शन प्राप्त करने में मदद करेग हालां कि अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन नहीं है तो आपको यह दवा नहीं लेनी चाहिए. इसे दिन में एक बार से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए. इस दवा के सबसे सामान्य दुश प्रभाव निस्तब्धता, गर्मी का एहसास, सिरदर्द, चकर आना, धु इसी भी अन्य दवाओं का उप्योग करने से बचना चाहिए. इसे नाइट्रेट्स नामक दवाओं के साथ लेना खतरनाक हो सकता है, अक्सर सीने में दर्द्या इंजाइना के लिए दिया जाता है. अगर आपको गंबीर, रिदय या यकृत की समस्या है, हाली में स्ट्रोक इसे लेने से पहले अपने चिकित सक को बताएं कि क्या आप इन में से या किसी अन्य स्वास्थे समस्या से पीड़ेत हैं. अगर इस दवा से आपको चक्कर आ रहे हैं तो आपको गारी नहीं चलानी चाहिए. इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे इस दवा को न लेते हैं तो इस दवा को न लेते हैं. वियागरा टेबलेट के साइड एफेक्ट. अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित सा ध्यान देने की आवश्यक्ता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं. क्योंकि आपका शरीर दवा में समयोजित हो जाता है. आपने चिकित सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं. वियागरा के सामान्य दुष्प्रभाव, निस्तब्धता चेहरे, कान, गर्दन और धर्मे गर्माहट का अहसास सिर दर्द, कठोर्ता, नकसीर, दुंदली द्रिष्टी, खटी डकार, मांस्पेशियों में दर्द, पेट की खराबी, खरोंच, वियागरा टेबलेट का उप्योग कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अब धी में लें. इसे पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.